रेडियो बाल पत्री का रंगोली रंगोली कारिक्रम में आप सबका स्वागत है दोस्तों आज इस कारिक्रम में हम आपको कुछ तारवाद्यों से परिचित कराएंगे तारवाद्यों में अनेक वाद्य हैं जिन में तीन वाद्य प्रमुक हैं ये वाद्य हैं सरोद, संतूर और सितार हम आपको बता दे दोस्तों तार वाध्य उन वाध्यों को कहते हैं जिन में संगीत की ध्वनी निकालने के लिए तारों का प्रयोग किया जाता है साथियों ये ध्वनी है सरोद की भारतिय वाध्य यंत्रों में सरोद का विशेश स्थान है इसे प्राचीन वाध्य शारदा वीणा का विकसित रूप माना जाता है सरोद के विशेश में ये भी कहा जाता है कि इसन 913 इस्वी में इबन अल अब्बास नाम के एक समर्कन निवासी ने इसका आविशकार किया था उसने अपने इस वाध्य यंत्र का नाम रखा था शरूद इसी शरूद शब्च से बना सरोद इसलिए कहा जा सकता है कि सरोद मध्य एशिया से भारत आया सरोद लकडी का बना होता है जिसमें तार लगे रहते हैं इसमें चार प्रमुक तार और चार सहायक तार होते हैं इनके अलावा दो तार आधार के लिए और लगभग एक दरजन तार अनुगूंज या तरब के लिए होते हैं वादक लकडी के एक छोटे टुकडे से इसे बजाता है जिसे जवा कहते हैं साथियों सरोद की ध्वनी की पहचान अच्छी तरह से कर लीजिए ताकि भविश्य में कभी इसकी ध्वनी यदि आप सुने तो समझ जाएं कि ये सरोद की ही ध्वनी है तो आईए सुने सरोद वादन झालो आईए सरोद वादन साथियों, अब बारी है संतूर की संतूर अपनी सुरीली और मीठी आवास के लिए सारे संसार में जाना जाता है जब इसे बचाया जाता है तो ऐसा लगता है मानो कल कल करते हुए जरने बह रहे हैं ये कश्मीर घाटी का वाद्य है कहा जाता है कि ये शत तंत्री वीना यानी सौ तारो वाली वीना का विकसित रूप है ये वाद्य लकडी का बना हुआ होता है इसमें साठ तार लगे होते हैं वादक संतूर को सामने रख कर बैठता है और लकडी की दो डंडियों से जो आगे से मुड़ी होती है इसे बजाता है साथियों अब संतूर की ध्वनी की पहचान भी अच्छी तरह से कर लीजिये ताकि जब भी आप इसकी ध्वनी सुने तो समझ जाएं कि ये संतूर की ही ध्वनी है तो आईए सुने संतूर बादन और साथियों अब हम आपको बताते हैं सितार के विशय में भारतिय शास्त्रिय संगीत के तार वाद्यों में एक लोगप्रिये वाद्य है सितार आज सितार का जो रूप हमें दिखाई पड़ता है वो शुरू में ऐसा नहीं था इस वाद्य का भी दूसरे वाद्यों की तरह क्रम एक विकास हुआ ऐसा कहा जाता है कि सितार उत्तर पश्चमी एश्या से भारत आया सितार सहतार शब्द से बना है सहतार एक प्राचीन पर्शियन वाद्य यंत्र था जिसमें तीन तार लगे होते थे सहतार को संगीच शास्त्र में त्रितंत्री यानि तीन तारों वाला वाद्य भी कहा गया है आज का सितार इसी सहतार का विक्षित रूप है आप इसकी ध्वनी की पहचान कर लीजिए का सब्साद़् किरें तीन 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 किरेंगी तीन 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 साथियों, अभी आपने सरोध, संतूर और सितार वाद्य यंत्रों के बारे में संक्षिप्त जानकारी हासिल की और इनकी ध्वनी की पहचानवी की अंत में आईए हम आपको इन ही वाद्यों को क्रम बदल कर सुनाते हैं आप वाद्यों के नाम पहचानियें तो सबसे पहले सुनते हैं ये वाद्य पहचाना आपने? हाँ, ये संतूर ही था और अब सुनते हैं ये वाद्यों ये था सरोद आपने पहचाना? और अब सुनिये तीसरा वाद्य शबाश ये सितार ही था तो साथियों, अब अप अच्छी तरह से सरोद, संतूर और सितार को पहचान गए हैं है ना? एक काम और आप अपने अध्यापक, माता, पिता या बड़े भाई भेहन की साहता से इन वाद्यों को देखें और इनके चित्र अपनी कौपी में चिपकाएं रंगोली अभी आप सुन रहे थे C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत ये रेडियो बाल पत्रिका कारेक्रम संचालन एवं निर्माण परामर्ष, प्रभुदयाल खट्टर, संपाधक मंडल, अजीत होरो, रमेश रानी शर्मा तथा दाव दयाल चतुर्वेदी, निवेदन, आर्ती बक्षी, ध्वन्यंकन, बटिलैंग लिंग्डो, निर्माण सहयोग, वंदना अरिमर्द तथा आलेक, निर्माण एवं प्रस्तुति अजीत होरो,